आज की वीडियो में आपको बताऊंगा Instagram Par Mobile Number Change करना चाहते हैं तो बहुत ही आसान तरीका है। सिंपल से इंस्टाग्राम एप्लीकेशन को ओपन करेंगे। जैसे मैंने ओपन किया, यहाँ पे जैसे होम वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, उसके बाद एक ऑप्शन आपको दिखाई देता है प्रोफाइल का। प्रोफाइल वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। जैसे मैंने प्रोफाइल वाले ऑप्शन पे आप क्लिक करते हैं तो एक थ्री लाइंस ऊपर दिखाई देगा, क्योंकि जो भी काम होगा सेटिंग से ही होगा। समझ रहे हैं आप हमारी बात को? तो हमें क्या करना है, यहाँ पे थ्री लाइंस पे क्लिक कर देना है। जैसे आप थ्री लाइंस पे क्लिक करेंगे तो सबसे ऊपर ही दिखाई देगा अकाउंट सेंटर का। यहीं से हम इंस्टाग्राम के मोबाइल नंबर को चेंज करने वाले हैं, ठीक है। इंस्टाग्राम अकाउंट सेंटर का ऑप्शन दिखाई दे रहा है। उसके लिए आपको पासवर्ड पता होना बहुत ही ज़रूरी है इंस्टाग्राम का। अगर आपको इंस्टाग्राम का पासवर्ड नहीं पता है तो यकीन मानिए आप अपना मोबाइल नंबर नहीं चेंज कर पाएंगे। तो सिंपल से अकाउंट सेंटर पे क्लिक करेंगे। जैसे मैंने अकाउंट सेंटर पे क्लिक किया, नीचे आएंगे तो ऑप्शन एक आपको दिखाई देगा पर्सनल डिटेल्स का। ये देखिए, इसको आपको सर्च कर लेना पर्सनल डिटेल्स वाले ऑप्शन को। जैसे आप पर्सनल डिटेल्स वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, आपके सामने यहाँ पे देख सकते हैं content info, birthday, identify confirmation, account ownership and control. तो आपको क्या करना है, यहाँ पे कंटेंट इन्फो वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। चलिए मैं यहाँ पे कंटेंट इन्फो वाले ऑप्शन पे क्लिक करता हूँ। अब आपको यहाँ पे क्या करना है, ऐड न्यू कंटेंट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है, ऐड मोबाइल नंबर पे क्लिक करना है और यहाँ पे एक नया मोबाइल नंबर आपको ऐड कर लेना है। इसमें मोबाइल नंबर डालेंगे, then आप नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, एक ओटीपी आएगा वो डाल करके ऐड कर लेंगे। ऐड करने के बाद अब यहाँ पे जैसे मान लीजिए हमने ये वाला नंबर ऐड कर लिया है, ठीक है। अब मुझे ये वाला नंबर डिलीट करना है, तो उसके लिए मैं क्या करना होगा, सिंपल से इस वाले पहले वाले नंबर पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे एक ऑप्शन आपको दिखाई देगा डिलीट नंबर का, इस पर क्लिक करेंगे, डिलीट नंबर पे क्लिक करेंगे, switch to Facebook to continue, ये ठीक, ओके। तो इस प्रकार से आप यहाँ पे डिलीट फ्रॉम फेसबुक, डिलीट पे क्लिक करेंगे, क्लोज करेंगे। इस प्रकार से आप यहाँ पे चेंज कर सकते हैं आसानी के साथ में, ठीक। तो इस प्रकार से मैं फेसबुक से नंबर ऐड किए तो हम फेसबुक से ही डिलीट कर पाएंगे, वरना अगर मुझे नीचे वाला डिलीट करना है तो मैं डिलीट नंबर पे क्लिक करूँगा, डिलीट पे क्लिक करूँगा, switch to Facebook to continue, your enable two factor authentication for this account, enter account center from Facebook and try again, ठीक है। तो इस प्रकार से हम यहाँ पे डिलीट कर पाएंगे। ओके, चेंज करना है तो चेंज भी कर सकते हैं। सारी सेटिंग यहीं से करनी है। अगर आपने टू फैक्टर ऑथेंटिकेशन लगा रखा तो ये सारी चीज़ें आपको यहीं से करनी होंगी।